स्वागत है बच्चों आपका सेल्फ स्टडी के इस चैनल में। तो आज की हम अपनी बेसिक लेक्चर फोर स्टार्ट कर रहे हैं जो वर्ब का है, और यहाँ पर मैंने पार्ट वन रखा है क्योंकि जो ये वर्ब है इसका बेसिक भी मुझे लगता है कि ये चार वीडियोस आएंगी उसमें जाकर ख़त्म होगा, क्योंकि काफ़ी बड़ा बेसिक हो जाता है। फिर इसकी डिटेल से जब हम जाएंगे तो वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा लेंथी हो जाते हैं, क्योंकि वर्ब है ही ऐसा है कि जिसको जितना समझेंगे उतना ही कम लगता है। खैर पूरी कोशिश रहेगी आप लोगों को अच्छे से समझाने की बेसिक के अंदर, ताकि हम डिटेल पे जाएं तो वहां पर भी चीज़ें अच्छे से क्लियर हो जाएं। ओके, तो आज का हम अपना पहला लेक्चर या फिर कहें जो वर्ब का लेक्चर है वो स्टार्ट करते हैं। अब तक जितनी भी मैंने आप लोगों को वीडियो करवा दी है, जिसके अंदर मैंने जो भी आपको बेसिक कॉन्सेप्ट कराया है, जैसे कि नाउन या फिर एडजेक्टिव या फिर कहूँ मैं एडवर्ब, तो मैंने आप लोगों को वहां पर क्या करवाया था, जो भी अभी तक परिभाषा या फिर डेफिनेशन मैंने आप लोगों को वर्ब की दी, मैंने ये कहा कि वर्ब जो है हम उसको कैसे किसी सेंटेंस में जानेंगे कि एक तो ये कि तीन फॉर्म होती हैं और दूसरा कि ये एक्शन को रिप्रेजेंट करता है। अब तक तो मैंने यही बताया क्योंकि इतनी ही जरूरत थी बेसिक के। अब थोड़ा सा हमें जरूरत है ज़्यादा जानने की, क्योंकि इतने से काम नहीं चलेगा ना, अभी थोड़ा सा और हम ज़्यादा जानेंगे। तो आज की हम इस वीडियो में वर्ब के कुछ टाइप हैं उसके बारे में देखेंगे, और अगली वीडियो के अंदर भी वर्ब की कुछ और स्पेसिफिक टाइप हैं उनके बारे में जानेंगे, ताकि वर्ब को एक बार थोड़ा सा अच्छे से समझ में आ जाए, ताकि सेंटेंस अच्छा बन पाए। क्लियर? ओके, ये सारा रफ कर दिया मैंने। यहाँ पर देखिए वर्ब ये एक्शन को रिप्रेजेंट करता है, जैसे डेफिनेशन मैंने यहाँ पे लिखी है। ये तीन काम करता है, डूइंग, बीइंग, हैपनिंग। वर्ब जो होता है वो तीन काम करता है। क्या? डूइंग। डूइंग का मतलब होता है करना, क्लियर? ओके। बीइंग का मतलब होता है होना, किसी चीज का होना, कोई चीज क्या है, कोई इंसान क्या है, जैसे राहुल is a teacher, वो एक टीचर है, तो यहां पर हो गया कोई चीज है, होता है। हैपनिंग का मतलब होता है कोई काम अपने आप होना, अपने आप होना, अपने आप होना, क्लियर? तो ये तीन काम जो है वो वर्ब करता है, क्या? डूइंग, बीइंग और हैपनिंग। ओके, हम पहले डूइंग को देखेंगे। यहां पर आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट मुझे समझाना है। कॉन्सेप्ट का नाम है ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव। ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को मुझे समझाना है, तब ये चीजें करवानी पड़ रही हैं यहाँ पे। ओके, डूइंग वर्ब पे आइए। डूइंग में देखिए, Ajay solved the question. Okay, इस सेंटेंस को ब्रेक करने की शुरुआत हम कहां से करेंगे? वर्ब से करेंगे। सोल्व, सोल्ड, सोल्ड, तीन फॉर्म है। एक्शन क्या हो रहा है सोल्व करने का, हल करने का, तो ये हो गया आपके सामने वर्ब। इस एक्शन को कर कौन रहा है? अजय कर रहा है, तो ये क्या हो गया आपके सामने? सब्जेक्ट। एक बार फिर से मैं आप लोगों के सामने सब्जेक्ट बता देता हूं। सब्जेक्ट कौन होता है? सब्जेक्ट वो होता है जो एक्शन का डूअर होता है, जो एक्शन का डूअर होता है उसे क्या कहेंगे? सब्जेक्ट कहेंगे। और ऑब्जेक्ट भी आप लोगों के फिर से सामने लिख देता हूं। ऑब्जेक्ट वो होता है, अरे कोई एक्शन को करने वाला हो गया डूअर, एक्शन को कोई रिसीव भी तो करेगा, ये होता है रिसीवर। ऑब्जेक्ट कौन होता है? रिसीवर होता है। और व्हाट या होम से रिप्लाई हमें एक्शन अपने वर्ब के ऑब्जेक्ट मिल ही जाते हैं। ये मैंने आप लोगों को बताया हुआ है टेम्परेरी तौर पे। खैर यहाँ पर फिर से चीजें रिवाइज होगी। आइए जरा क्वेश्चन के ऊपर। Ajay sold the questions, Ajay sold what, एक तो व्हाट रखेंगे तो क्वेश्चन इसका आंसर मिलेगा, तो ये हो गया इसका ऑब्जेक्ट। और दूसरी चीज हम देखें तो इस सोल्व करने का काम हुआ कि इसके ऊपर, इस क्वेश्चंस के ऊपर, तो ये क्या होंगे, इसका रिसीवर होंगे, इसलिए ये ऑब्जेक्ट हो गया। अब बात करो इंग्लिश ग्रामर में क्वेश्चंस को क्या कहेंगे, नाउन। नाउन में भी क्या होते हैं, कॉमन। और सेम अजय को इंग्लिश ग्रामर में क्या कहेंगे, नाउन। नाउन में भी क्या, प्रॉपर। और दा है यहाँ पर आर्टिकल, वो मैं लिख नहीं रहा हूं क्योंकि मैं आपको बताता आ रहा हूं कि ए एन दा ये तीन आर्टिकल होते हैं, इनके बारे में मैं अभी लिखूंगा नहीं, डिटेल से बारे में बात करेंगे, लेकिन यहाँ पर ज्यादा ना वो घिचपिच घिचपिच हो जाती है, इसलिए नहीं लिख रहा। क्लियर हो गया। अगले में आइए जरा, he went to Mumbai, यहां पर हमने क्या देखा है, वर्ब क्या है, वेंट। वेंट होगी वर्ब। ये एक्शन कर कौन रहा है, ये एक्शन कर रहा है ही। ही क्या बनेगा, सब्जेक्ट। अब टू क्या है, प्रीपोजिशन। और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट। भैया प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट। और प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट कौन होते हैं, या तो नाउन बनेगा, और नाउन बना तो नाउन का भाई प्रोनाउन भी बनेगा। क्लियर। तो ये क्या होगी आपके सामने, नाउन। नाउन में भी क्या है, प्रॉपर किसी पर्टिकुलर शहर का नाम हो गया। ही क्या है, प्रोनाउन। क्लियर यहाँ पर हो गया। ओके, क्या देखा हमने यहाँ पर, अब जरा यहाँ पर हमने देखा कि इस वाले सेंटेंस में तो वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिला, वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिला, लेकिन इस वाले सेंटेंस में वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट नहीं मिला, अपना ऑब्जेक्ट नहीं मिला। क्लियर। यहाँ पे एक बार तो यहीं पर ही छोड़ते हैं, फिर वापस आएंगे इस सेंटेंस के ऊपर। यहाँ पर क्लियर हो गया। अब आते हैं बीइंग के ऊपर। देखिए जरा, अजय is a teacher, इस सेंटेंस को मैं ऑलरेडी करवा चुका हूं, फिर से करवाते हैं। ये क्या है, वर्ब है। ये क्या है, वर्ब है। मैंने आप लोगों को बताया हुआ है, यहां पर लिखता हूं कि बी की फॉर्म, बी की फॉर्म कौन कौन सी है, जैसे मैंने आपको बताया हुआ है कि is, M, R और खुद बी, खुद बी भी होती है। ये फर्स्ट फॉर्म होती है। सेकंड फॉर्म क्या होती है इसकी, वोज वर, वोज वर, और यहां पर इसके बाद थर्ड फॉर्म होती है इसकी बीन, और इसकी एक वर्ब की बेस फॉर्म प्लस में I N G होती है बीइंग। क्लियर यहाँ पे। तो ये इकलौती ऐसी फॉर्म है इंग्लिश ग्रामर में जिसकी आठ फॉर्म चलती है। बी की फॉर्म कौन सी होती है, is am are was were been being. Okay, और जब भी ये मेन वर्ब का काम कर दे, जब भी ये मेन वर्ब का काम कर दे, इसको क्या कहते हैं, लिंकिंग वर्ब, क्योंकि लिंक ही तो करती है। अभी देखिए इस सेंटेंस में करवाऊंगा, लिंकिंग वर्ब कहते हैं। और लिंकिंग वर्ब जब भी आएगी उस सेंटेंस में कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। अरे ऑब्जेक्ट नहीं आएगा, क्यों नहीं आएगा, जरा देखिए यहाँ पर।
Ajay is a teacher, इसमें वर्ब क्या होगी? ये होगी is. Sir हमें कैसे पता चलेगा कि ये बी की फॉर्म हेल्पिंग वर्ब भी होती है और ये मेन वर्ब भी होती है? हम कैसे पहचानेंगे कि ये हेल्पिंग वर्ब है या मेन वर्ब? अरे बिल्कुल सिंपल सी बात है, अगर इसके बाद बी के बाद अगर कोई अलग से वर्ब आ रही हो, अलग से कोई वर्ब आ रही हो तो हम उसको क्या कहेंगे? हेल्पिंग। यहां पर तब इसको हेल्पिंग वर्ब कह देंगे। अगर यहां पर कोई वर्ब आ ही नहीं रही, यही इकलौती वर्ब है, तो इसको क्या कहेंगे? यहां पर हम कहेंगे मेन वर्ब। क्लियर? देखिए बिना वर्ब के बिना वर्ब के सेंटेंस नहीं बनता। अगर वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट हंड्रेड परसेंट आएगा। आज इस चीज को बहुत अच्छे से करवाऊंगा मैं, सब्जेक्ट और वर्ब वाली चीज इसी लेक्चर के अंदर। जरा आइए फिर से, इज क्या होगी यहां पर? वर्ब होगी। अब इसके बाद इसको तो अपना सब्जेक्ट चाहिए, सब्जेक्ट चाहिए तो अजय यहां पर क्या है? सब्जेक्ट है। अब यहां पर जरा देखिए इस सेंटेंस में अजय is a teacher, क्या इसमें कोई एक्शन हुआ? मुझे बताइए यहां पर कोई एक्शन हुआ इस बीइंग में? बीइंग का तो मैंने आपको बताया कोई किसी का होना बताता है, कोई स्थिति बताता है, किसी की दशा, किसी की स्टेट बताई जाती है। जबकि यहां पर किसी की दशा या स्टेट बताई जाती है तो क्या उसमें कभी एक्शन होगा? ऑब्वियसली नहीं एक्शन होगा। तो यहां पर एक्शन होगा नहीं, और जब एक्शन नहीं होगा तो क्या वहां पर डूअर होगा? अरे यार एक्शन नहीं हो रहा तो उसका करने वाला कहां से आ जाएगा? सेम, अगर एक्शन नहीं होगा तो क्या उस एक्शन को रिसीव करने वाला होगा? अरे कहां से होगा यार, क्या बात कर रहे हो सर, एक्शन ही नहीं हो रहा तो रिसीव करने वाला कहां से होगा? एग्जैक्ट मैं यही बता रहा हूं, अगर रिसीवर नहीं होगा तो भैया वहां पर ऑब्जेक्ट भी नहीं होगा। सेम बात जो अभी थोड़ी देर पहले बोली बोली ना मैंने, लिंकिंग वर्ब जब भी आती है तो वहां पर क्या होता है, वहां पर कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं होता है। देखिए जरा, एक्शन नहीं होगा तो रिसीवर नहीं होगा, रिसीवर नहीं होगा तो ऑब्जेक्ट नहीं होगा। जरा आओ यहाँ पर, ये मैं करवा चुका हूं नाउन के फर्स्ट लेक्चर में ही, फिर से मैं आप लोगों को एक तरीके से डिटेल में करवा रहा हूं यहाँ पे। तो टीचर, टीचर क्या है? नाउन है, कॉमन है, अजय यहाँ पर नाउन है, प्रॉपर है, क्लियर। तो टीचर यहाँ पर क्या है? सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। अरे यार ऑब्जेक्ट बना नहीं सकते, ऑब्जेक्ट क्यों नहीं बना सकते? क्योंकि एक्शन नहीं हो रहा, एक्शन नहीं हो रहा तो रिसीवर नहीं होगा, रिसीवर नहीं होगा तो ऑब्जेक्ट नहीं होगा। क्लियर? यहाँ पे तो क्या बनेगा? Subject complement. अगर ज्यादा डिटेल से चाहिए कि सर बाकी चीजें भी तो बन सकती हैं, तो क्या करना होगा भाई साहब? वीडियो देखो जाके, नाउन वाली वीडियो देखो, अच्छे से क्लियर करवाई हुई है। मुझे ये वर्ब करवाना है, अगर पीछे वाली चीजों में रह जाऊंगा तो वीडियो खत्म ही नहीं होगी, समझो इस चीज को। ओके, यहाँ पर आगे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, यहाँ ऑब्जेक्ट नहीं मिला। आगे आओ जरा, कुणाल is very smart, फिर से इज क्या है? मेन वर्ब है। यहाँ पर देखिए लिंकिंग वर्ब कहेंगे इसको, लिंकिंग वर्ब होगी। लिंकिंग वर्ब क्यों कहते हैं? क्योंकि ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट को उसके सब्जेक्ट के साथ लिंक करते हैं, इसलिए इसका नाम लिंकिंग वर्ब पड़ता है। सेम यही होता है, लिंक करना ही लिंकिंग वर्ब कहलाया। ओके, अगले सेंटेंस पे आए हम, Kunal is Kunal is very smart, is क्या होगी? मेन वर्ब होगी।
इज यहाँ पर मेन वर्ब होगी और कुणाल यहाँ पर क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। सर अभी आपने यहाँ पर सब्जेक्ट लिखा, यहाँ पर भी सब्जेक्ट लिखा, यहाँ पर एक्शन नहीं हो रहा तो यहाँ पर डूअर भी नहीं होगा, तो ये सब्जेक्ट कैसे हुआ, यहाँ पे सब्जेक्ट की परिभाषा क्या होगी? अरे देखिए यहाँ पे सब्जेक्ट की परिभाषा होगी सेंट्रल आइडिया, मेन आइडिया, जिसके बारे में बात हो रही हो। तो यहाँ पर बात किसके बारे में हो रही थी, अजय के बारे में, यहाँ पर कुणाल के बारे में, तो यहाँ पर ये जो है सब्जेक्ट बनेंगे। क्लियर, नाउन है, प्रॉपर है। अब यहाँ पर आओ जरा, स्मार्ट क्या है, स्मार्ट क्या होगा यहाँ पे? अरे स्मार्ट कौन है, कुणाल है, तो कुणाल के बारे में बता रहा है, तो ये हो गया subject complement. Sir parts of speech बताओ जल्दी से इसका, ये पार्ट्स ऑफ स्पीच है इसका एडजेक्टिव, क्लियर। और ये वेरी क्या कर रहा है, स्मार्ट को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये क्या होगा, ये एक वर्ड जो एडजेक्टिव को क्वालिफाई करते हैं उसको कहते हैं एडवर्ब। एडवर्ब में भी कौन सा, एडवर्ब में भी कौन सा भैया, इंटेंसिटी बढ़ाने वाली डिग्री, इंटेंसिटी बढ़ाने वाली होगी ये डिग्री। ओके, यहाँ पर एडजेक्टिव है, क्वालिटेटिव एडजेक्टिव है ये, यहाँ पे लिख देता हूँ क्वालिटेटिव एडजेक्टिव। अब इस दोनों सेंटेंसेस से हमने क्या सीखा, इन दोनों सेंटेंसेस से हमने क्या सीखा, एक बार जरा मैं इसका ये कलर थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ, क्योंकि क्या है, अरे कौन सा करें, ये कर लेते हैं। क्या है कि काफी घिचपिच घिचपिच हो रही है यहाँ पे। अब जरा देखो, इन दोनों सेंटेंस से हमने क्या सीखा, यहां पर इस सेंटेंस में क्या ऑब्जेक्ट आया, क्या ऑब्जेक्ट आया क्या यहां पर, जरा मुझे बताओ। नहीं भाई सर इसमें तो ऑब्जेक्ट आ ही नहीं सकता, तो बताओ क्या यहां पर ऑब्जेक्ट आया? नहीं, यहां पर भी ऑब्जेक्ट नहीं आया। क्यों क्यों नहीं आया? क्योंकि यहां पर एक्शन ही नहीं हो रहा। तो क्या जाना कि बीइंग वर्ब में, बीइंग वर्ब के केस में, बीइंग वर्ब के केस में कभी भी कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आता है, कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आता है। क्लियर? यहां पे एक चीज ये ध्यान रखना इस चीज को, यहां पर बीइंग वर्ब पे अभी आएंगे फिर से सारी चीजें एक बार मुझे करना है। कॉन्सेप्ट मैंने जैसे कहा कि ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव का आप लोगों को कॉन्सेप्ट कराना है, ये सारी चीजें वहीं कर रही हैं, तो धैर्य रखें, शांति रखें, सारी चीजें क्लियर होंगी बहुत अच्छे से। ओके, आइए जरा Happening Verb से मिलते हैं। Happening Verb का मतलब होता है कोई काम अपने आप होना, कोई काम अपने आप होना। जरा देखिए, the sun rises in the east, सूरज जो है कहां से उगता है? पूर्व दिशा से उगता है। इस सेंटेंस को ब्रेक करेंगे, सेंटेंस को ब्रेक करने की शुरुआत हम करेंगे वर्ब से, तो राइज यहां पर होगी वर्ब, क्लियर। इन क्या होगी? प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं? प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट, तो ईस्ट बनेगा प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट, और ये दा क्या है? आर्टिकल है। यहां पर चीजें क्लियर होगी, ये हो गया। अब जरा मैंने अभी थोड़ी देर पहले आप लोगों को ये बात बोली कि वर्ब आएगी, वर्ब के बाद सब्जेक्ट आएगा, और ये हंड्रेड परसेंट है। अब जरा यहां देखो, ये राइजेस वर्ब को क्या अपना कहीं सब्जेक्ट मिला? अभी तक नहीं मिला। तो क्या वर्ड बचा यहां पर? सन बचा। सन को क्या बनाना पड़ेगा यहाँ पे? सब्जेक्ट बनाना पड़ेगा। क्लियर यहाँ पे? तो ये सन क्या बनेगा? इस राइज वर्ब का सब्जेक्ट बनेगा। अब यहां पर एक चीज और रह जाती है, ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट अब जरा देखो ऑब्जेक्ट इसमें क्यों नहीं आएगा। अब देखना बड़ी अच्छी चीज है, ऑब्जेक्ट इसमें क्यों नहीं आएगा, आपको एक विद लॉजिकल आंसर मिलेगा। अब यहां पर देखिए, राइजेस वर्ब का काम क्या है? उगना। और ये उगने का काम हो किसके ऊपर है? अरे भैया ये उगने का काम इस सब्जेक्ट के ऊपर ही तो हो गया, इस सन के ऊपर ही हो गया।
समझे जरा। अरे ऑब्जेक्ट क्या होता है? ऑब्जेक्ट होता है एक्शन का रिसीवर। एक्शन का रिसीवर होना चाहिए ऑब्जेक्ट को। एक्शन को कोई रिसीव करे वही सब ऑब्जेक्ट कहलाएगा। लेकिन यहां पर तो एक्शन को रिसीव तो खुद सब्जेक्ट करके बैठा है। अरे एक्शन को तो रिसीव खुद सब्जेक्ट करके बैठा है, और जब सब्जेक्ट ने उस एक्शन को रिसीव कर लिया तो ऑब्जेक्ट कहां से आ जाएगा उस चीज के अंदर? तो Happening Verb में क्या होता है, जो सब्जेक्ट होता है वो क्या होता है, वो एक्शन का रिसीवर खुद होता है। सर अभी आपने बोला है ऑब्जेक्ट जो होता है वो एक्शन का रिसीवर होता है, और अभी आप बोल रहे हो कि सब्जेक्ट एक्शन का रिसीवर होता है। देखिए बड़ी सिंपल सी चीज है, मैंने बोला कि सब्जेक्ट आएगा, सब्जेक्ट के बाद वर्ब आएगी, मतलब ये सब्जेक्ट और वर्ब तो आने कंपलसरी है, इनके बिना तो सेंटेंस बनेगा ही नहीं। और अभी इसको बहुत अच्छे से क्लियर कराऊंगा मैं। अब मेरे पास ना कोई चारा नहीं बचा यार, इस ये वर्ब आई, ये वर्ब आई, वर्ब को तो मुझे सब्जेक्ट देना पड़ेगा, सब्जेक्ट को वर्ब देना पड़ेगा, वर्ब को सब्जेक्ट देना पड़ेगा। तो यहाँ पर इकलौता सब्जेक्ट, इकलौता वर्ड क्या था, सन ही बचा हुआ था। तो सन बचा हुआ था, तो मुझे इसको क्या बनाना पड़ेगा, मुझे इसको सब्जेक्ट ही तो बनाना पड़ा। भले ही ये एक्शन का रिसीवर हो, मुझे सब्जेक्ट तो बनाना पड़ेगा, क्योंकि सब्जेक्ट देना कंपलसरी है इस वर्ब को। इतनी चीज आई समझ में? ओके, पहला सेंटेंस क्लियर होता है। सेकंड सेंटेंस पे आओ जरा। Rohan fell from the stairs, यहां पर आओ, ये क्या होगी, फेल, फेल होगी वर्ब, गिरना। कौन गिर गया भैया, रोहन गिर गया। तो यहाँ पर ये बनेगा सब्जेक्ट। फ्रॉम क्या होती है, प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट। तो स्टेयर्स क्या होंगे, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट होंगे। यहाँ पर क्या the article है, यहाँ पर भी the article है, यहाँ पे भी the article है, मैं लिख नहीं रहा हूँ। अब जरा देखो क्या यहाँ पर ऑब्जेक्ट आएगा? अरे ऑब्जेक्ट क्या होना था, एक्शन का रिसीवर होना था। अब जरा यहाँ पर देखो गिरने का काम हुआ किसके ऊपर, ये रिसीव किसने किया, ये रोहन ने किया, रोहन ने किया, तो रोहन क्या बनेगा, सब्जेक्ट बन गया। रोहन क्या, रोहन तो यहाँ पे सब्जेक्ट है, तो इस एक्शन को रिसीव करके बैठा है, तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट नहीं होगा। देखिए यहाँ पर आप इस एक्शन को, इस सेंटेंस को पढ़ते हैं, the sun rises in the east. इसमें देखिए एक्शन क्या था, एक्शन था कि इसमें सूरज जो उगता है, लेकिन ये काम अपने आप हो रहा है, कोई सूरज को उगाता नहीं है, या सूरज का खुद का मूड नहीं है कि भैया मैं आज मेरा मूड नहीं है, आज मैं उगूंगा या नहीं उगूंगा, आज मैं पश्चिम दिशा कर लेता हूँ, आज मैं उत्तर दिशा कर लेता हूँ, ऐसा तो नहीं है ना। ये काम अपने आप होने वाली चीजें होती हैं, ये तभी इनको Happening Verb कहा जाता है। यहाँ पर देखिए Rohan fell from the stair, Rohan जो है वो गिर गया सीढ़ियों से। अब रोहन का मन किया क्या गिरने का, यार काफी दिन हो गए, एक डेढ़ साल हो गया मैं गिरा नहीं, तो एक काम करते हैं आज गिर ही जाते हैं, अपनी नजरों में गिर जाते हैं, नजरों में तो नहीं गिर रहे, कम से कम सीढ़ियों से गिर जाते हैं। तो यहाँ पर जो चीज है वो अपने आप हो रही है, ऐसा थोड़ा ना किसी के मूड में आएगा यार गिरते हैं आज गिर के देखते हैं, ऐसा नहीं होता ना। तो ये जो चीज है वो अपने आप हो रही है। रोहन का जो है गिरना वो अपने आप हुआ है, लेकिन ये एक्शन का रिसीवर तो रोहन हुआ, और रोहन का एक्शन रिसीवर हुआ, ये सब्जेक्ट बन के बैठा है, तो यहाँ पर कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा, इस सेंटेंस में भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। क्लियर? अगले पे आओ जरा, ऑफ क्या है? प्रीपोजिशन है। प्रीपोजिशन के बाद क्या आते हैं? प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट आते हैं। ये रहा प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। फ्रॉम क्या है? फिर से प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन क्या आते हैं? प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट। तो हैंड्स क्या बनेंगे? प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट। क्लियर। माई क्या है? इसके ऊपर अधिकार जताने वाला ये क्या है? Possessive adjective, possessive adjective. अब यहां पर देखिए वर्ब क्या मिली? वर्ब थी स्लिप्ड, वर्ब थी स्लिप्ड। अब ये वर्ब आई क्या, इसको अपना सब्जेक्ट मिला? नहीं मिला। तो सब्जेक्ट कौन बनाना पड़ेगा? एक ग्लास ही तो बनाना पड़ेगा। सब्जेक्ट कौन बनाना पड़ेगा? एक ग्लास बनाना पड़ेगा। तो ग्लास जो है वो सब्जेक्ट बन गया। अब जरा देखो यहाँ पर ये स्लिप जो है इस, इस सेंटेंस की हिंदी है कि एक दूध का गिलास जो है वो हाथ से फिसल गया, दूध का गिलास जो है वो हाथ से फिसल गया। ये फिसलने का काम हुआ किसके ऊपर? ये फिसलने का काम हुआ इस ग्लास के ऊपर। एक्शन का रिसीवर कौन हुआ भैया? ये सब्जेक्ट हुआ। क्लियर। तो ये वर्ड हुआ, ये सब्जेक्ट बन के बैठा। तो यहां पर जो Happening Verb होती है ना, Happening Verb, Happening Verb में जो सब्जेक्ट होता है वो एक्शन का रिसीवर खुद बन के बैठा हुआ होता है। तो कभी भी Happening Verb में ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। समझ में आया? अब फिर से आते हैं इस सेंटेंस, इन दोनों को, जो इन तीनों को चीजों को मैंने कराया है, डूइंग को, बीइंग को, हैपनिंग को। जरा देखो डूइंग पे आते हैं। डूइंग में हमें ऑब्जेक्ट मिला, बेशक मिला, पहले वाले सेंटेंस में मिला। क्या अगले वाले सेंटेंस में हमें ऑब्जेक्ट मिला? नहीं मिला। तो हमने क्या जाना इस डूइंग में? हमने ये जाना कि भाई इसमें ऑब्जेक्ट हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, हमने यही जाना ना। अब आओ जरा इस बीइंग वाले में, बीइंग वाले में दोनों सेंटेंस मैंने इसलिए दो दो लिखे हैं, यहां पर तीन लिखे हैं ताकि आप लोग समझ पाओ कि यहां पर जो है ऑब्जेक्ट नहीं आता। बीइंग वर्ब में कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। ऑब्जेक्ट क्यों नहीं होगा? इसलिए यहां पर जो एक्शन होना था वो एक्शन तो होता ही नहीं है। यहां पर तो स्टेट बताई जाती है, किसी की स्थिति बताई जाती है। जब एक्शन नहीं होगा तो उसका रिसीवर नहीं होगा, तो इसलिए यहां पर कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। तो बीइंग वर्ब के केस में, बीइंग वर्ब के केस में ऑब्जेक्ट कभी नहीं होगा। लेकिन यहां पर जरा ध्यान देना, यहां पर हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, सिर्फ और सिर्फ डूइंग वर्ब के केस में। लेकिन बीइंग वर्ब के केस में कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं होगा। अब आओ जरा Happening Verb वाले में। हैपनिंग के हमने तीन सेंटेंसेस देखे, तीनों सेंटेंसेस में क्या हमें कहीं ऑब्जेक्ट मिला? अरे ऑब्जेक्ट कौन होता है? एक्शन का रिसीवर होता है। अभी जैसे मैंने बोला ऑब्जेक्ट कौन होता है? एक्शन का रिसीवर होता है। यहां पर तो सब्जेक्ट खुद एक्शन को रिसीव करके बैठा है। सब्जेक्ट खुद क्यों रिसीव करके बैठा है? क्योंकि इस वर्ब को अपना सब्जेक्ट चाहिए था और कोई वर्ड बच नहीं रहा था, इसलिए हमें सब्जेक्ट इसी को बनाना पड़ा। और जब यहाँ पर सब्जेक्ट जो है वो खुद एक्शन को रिसीव करके बैठा है तो ऑब्जेक्ट तो यहाँ पर आएगा ही नहीं। तो क्या हुआ, Happening Verb के केस में भी कभी भी कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। क्लियर यहाँ पे? अब ये बात समझ में आ गई। तो ये कॉन्सेप्ट जो था मुझे यहां पर करवाना है, ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव। समझो जरा, जो वर्ब अपने लिए अपना ऑब्जेक्ट रखे, जो वर्ब अपने लिए अपना ऑब्जेक्ट रखे या फिर जिस वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिल जाए उसको क्या कहते हैं हम? ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। जरा देखिए ये रही सोल्ड, सोल्ड क्या है यहाँ पे? ट्रांजिटिव वर्ब है। ट्रांसफर हो जाता है ना एक्शन का। देखिए ट्रांसफर हमने सुना हुआ है, ट्रांसफॉर्मर हमने सुना हुआ है। ट्रांसफर क्या होता है कि किसी व्यक्ति का एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफर हो जाना। सेम यही है ट्रांजिटिव जो है, इसका मतलब ये होता है कि एक्शन का ट्रांसफर हो जाना। देखिए एक्शन का ट्रांसफर हो रहा था, अजय ने किया काम हल करने का, हल किसके ऊपर हुआ, इस क्वेश्चन के ऊपर। तो यहां पर ये एक्शन का ट्रांसफर हो रहा था क्वेश्चन के ऊपर, तो ऑब्वियसली ये जो सोल्ड है यहां पर क्या कहलाएगी, ट्रांजिटिव वर्ब। जिस वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिल जाए वो क्या कहलाएगी, वो ट्रांजिटिव वर्ब कहलाएगी। क्लियर। और जिस वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिले ही ना, जिस वर्ब को अपना ऑब्जेक्ट मिले ही ना, वो क्या कहलाएगी, वो इंट्रांजिटिव कहलाएगी। या सिंपल भाषा में कहें, जहां पर एक्शन जो है, मतलब कि जो वर्ब अपना एक्शन ट्रांसफर ही ना कर पाए, वो क्या होगी, वो इंट्रांजिटिव होगी। जरा यहां पर देखो, वेंट, वेंट यहां पे क्या है, इंट्रांजिटिव वर्ब। समझ में आया? तो यहां पर देखेंगे तो बीइंग में क्या होती है, हमेशा इंट्रांजिटिव वर्ब ही होंगी। हैपनिंग में क्या होंगी, हमेशा इंट्रांजिटिव वर्ब होंगी, इनको अपना ऑब्जेक्ट नहीं मिलता। समझ में आया यहाँ पर। और बी डूइंग इकलौती एक ऐसी वर्ब होगी, इकलौती टाइप की ऐसी वर्ब होगी जिसमें ट्रांजिटिव भी हो सकती है और इंट्रांजिटिव भी हो सकती है, जहां एक्शन का ट्रांसफर हो भी सकता है और जहां एक्शन का ट्रांसफर नहीं भी हो सकता है। क्लियर। उम्मीद करता हूं कि ये जो कॉन्सेप्ट जो मैं आप लोगों को बता रहा हूं आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, क्योंकि थोड़ा सा ना हैवी हो रहा है। पहले जो हमने कराया था एडजेक्टिव का, एडवर्ब का, नाउन का, वो तो बहुत ईजी था, बहुत बेसिक से मैंने चलाया था। अगर ये समझ ना आए फिर से वीडियो देखिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ऐसा नहीं है कि इसका कोई चार्जेस लग रहा है या वीडियो डिलीट हो रही है या तीन बार देख सकते हैं आप या चार बार देख सकते हैं, अरे अनलिमिटेड है, कितनी बार भी देखो, कभी भी देखो, फ्री है, कोई कॉस्ट नहीं है इस चीज़ का। तो समझो इस कॉन्सेप्ट को, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट आगे आने वाले टाइम में। ये देखिए, ये ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव का मैंने क्यों करवाया है, देखिए ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव का करवाने का मेन मोटिव मेरा ये है कि जैसे मैं प्रोनाउन का फर्स्ट लेक्चर लूंगा तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे। देखो मैं क्या कर रहा हूं कि आप लोगों को रूल मुझे करवाने नहीं है, बिना रूल के मुझे इंग्लिश ग्रामर आप लोगों को करवानी है, और बिना रूल के करानी है तो ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को समझने जरूरी है। जब मैं इंग्लिश ग्रामर का मतलब कि प्रोनाउन का फर्स्ट लेक्चर लूंगा तो वहां क्या होगा कि ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट आएंगे कि मुझे इन चीजों का यूज करना पड़ेगा। देखो रूल रट्टे नहीं करना है ना, तो कॉन्सेप्ट यही समझ लो यार। और बहुत आसान सा कॉन्सेप्ट है, वर्ब जिसको सब्जेक्ट मिल, जिसको अपना ऑब्जेक्ट मिल जाए वो ट्रांजिटिव, और जिसको ना मिले वो इंट्रांजिटिव। ये बेसिक सा कॉन्सेप्ट है। और क्या है, इस चीज को मैं करवाऊंगा जब मैं प्रोनाउन के फर्स्ट लेक्चर में जाऊंगा तो वहां पर, या फिर जब हम डिटेल पे देखेंगे प्रोनाउन को, ये देखा जाए तो वही फर्स्ट लेक्चर होगा, ये तो बेसिक चल रहा है। तो रूल रट्टों से दूर रहना है तो कॉन्सेप्ट पे पकड़ बनानी पड़ेगी, और ये कॉन्सेप्ट मैंने आप लोगों को दिया है, लाइफ टाइम आप लोगों को ये अच्छे से याद हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि सर लाइफ टाइम हम तैयारी करते रहेंगे, नहीं, बात ये है कि आप लोग लाइफ टाइम में कभी भी आपको जरूरत पड़ेगी तो ऐसा नहीं है कि कभी वो रूल आपको देखने पड़ेंगे, ऐसा नहीं है। आपको ये कॉन्सेप्ट होगा ना, बस से एक बार आपको याद आ गया, अरे हाँ ट्रांजिटिव वो कहते हैं, फट नहीं ये चीज़ याद आने वाली है और बहुत हेल्प करती है चीज़ों को लिखने में, राइटिंग में बहुत हेल्प करती है चीज़, समझने में बहुत हेल्प करती है। बातें बहुत हो गई हैं, ये चीज़ें करवा दी मैंने आप लोगों को ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव। आइए जरा मुझे आप लोगों को एक कॉन्सेप्ट और करवाना है। वो कॉन्सेप्ट क्या है, ये सब्जेक्ट और वर्ब वाला। मैं ये जो बार बार कहता आ रहा हूँ ना कि सेंटेंस में वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट आएगा, जब वर्ब आएगी तो उसका सब्जेक्ट आएगा, ऑब्जेक्ट हो या ना हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है। देखिए ना आपने आपने जितने भी ये टाइप देखी है, डूइंग देखा, ये बीइंग देखा, हैपनिंग देखा, यहाँ पर ऑब्जेक्ट आया भी और नहीं भी आया। बेसिक देखा जाए तो बीइंग में तो कहीं पर भी ऑब्जेक्ट नहीं मिला, हैपनिंग में भी कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं मिला। क्लियर? यहाँ पे तो ऑब्जेक्ट आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है, लेकिन सब्जेक्ट वर्ब आएगी। इसको मुझे अच्छे से कराना है। तो एक काम करते हैं जरा थोड़ा सा कलर चेंज कर लेते हैं, वापस रेड पे आ जाते हैं क्योंकि यहाँ पर मैंने ग्रीन कलर में रख रखा है। मैं क्या करवा रहा हूँ आप लोगों को, मैं करवाने जा रहा हूँ अब टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस। इसकी मुझे जरूरत पड़ने वाली है टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस। जितनी भी चीजें करवा रहा हूँ ना उनकी सबकी जरूरत मुझे पड़ेगी, इसलिए जितनी भी चीजें आ रही हैं, ऐसे नहीं है कि फालतू की चीज लिख दी है ये ये नहीं आएगा, सारी चीजें आएंगी। एक एक चीज मुझे करवानी है यहाँ पे, ओ, मतलब जितनी भी जरूरत है वो एक एक चीज करवा रखी है मुझे, मैंने क्या बोल रहा हूँ मैं। ओके चलिए पहले टाइप पे आ जाते हैं। देखिए पांच टाइप के सेंटेंसेस होते हैं अपने पास, आएंगे यहाँ पर। पांच टाइप में पहला है असर्टिव। असर्टिव का मतलब होता है कथन, कथन का मतलब होता है कहना। क्लियर? कहेंगे क्या, या तो हम कोई बात पॉजिटिव में बोलेंगे, अफर्मेटिव का मतलब होता है पॉजिटिव, या कोई बात हम नेगेटिव में बोलेंगे यानी नोट लगा के बोलेंगे। जरा आइए पहले सेंटेंस को देखिए जरा। असर्टिव के दो टाइप होते हैं यहाँ पर, अफर्मेटिव और नेगेटिव। आइए पहले सेंटेंस को देखेंगे। मोहन प्लेज क्रिकेट, तो वर्ब क्या होगी, मोहन वर्ब होगी प्लेज, तो यहाँ पर हो गया। अब ये काम कर कौन रहा है, ये मोहन कर रहा है, तो यहाँ पर क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। क्लियर? ये खेला क्या, खेला भैया क्रिकेट, क्रिकेट क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा। यहाँ पर चीज क्लियर। नाउन है, प्रॉपर है, क्रिकेट नाउन है, प्रॉपर है। शायद मैंने पहले वाले सेंटेंसेस में नहीं कराया है, वो आप लोग खुद कर लीजिए, इतना तो आप लोगों को आ गया होगा। नाउन प्रॉपर है, नाउन कॉमन है, वो चीजें मैंने पिछले वाले सेंटेंस में शायद वो छोड़ दी है। ओके, अगले वाले सेंटेंस में आइए। Mohan does not play cricket. Mohan does not play cricket में ये प्ले क्या होगी यहाँ पर, वर्ब होगी। भैया इस वर्ब को नेगेटिव बनाना है मुझे। ओके, इस खेलने का काम कौन करेगा, ये भैया ये करेगा सर मोहन। मोहन बनेगा यहाँ पे सब्जेक्ट, नाउन है, प्रॉपर है। क्या नहीं, क्या खेलेगा, खेलेगा नहीं, क्रिकेट नहीं खेलेगा, तो ये क्या बनेगा, ऑब्जेक्ट बनेगा, नाउन है, प्रॉपर है। दो वर्ड रह गए, डज और नोट। सर ये क्या है, जरा देखो जरा, ये नोट क्या कर रहा है, ये नोट क्या कर रहा है, नोट किस चीज को क्वालिफाई कर रहा है, ये क्वालिफाई कर रहा है इस वर्ड को, नहीं खेलने को, यानी इस प्ले को नेगेटिव ही तो कर रहा है, इस प्ले को नेगेटिव ही तो कर रहा है। और प्ले क्या है, वर्ब है।
एक वर्ड जो एक वर्ब के बारे में बता दे, एक वर्ड जो एक वर्ब के बारे में बता दे, वो क्या होती है? वो होती है एडवर्ब, वो होती है एडवर्ब। एडवर्ब ऑफ नेगेशन है, एडवर्ब ऑफ नेगेशन। ये क्या है? ये है हेल्पिंग वर्ब, ये है helping verb, does not, do not, ये होती है helping verb, do does, helping verb होती है। सर ये हेल्पिंग वर्ब होती है, हमें तो पता ही नहीं था। जरा आओ जरा मिला देता हूं। डू की फॉर्म होती है, ये डू की फॉर्म होती है, ये होती है do, does, did, done और डूइंग, समझे? Do does did done, ये होती है फर्स्ट, ये होती है सेकंड, ये होती है थर्ड, ये बी की फॉर्म प्लस में I N G. अब जरा देखो, ये मोहन सिंगुलर था तो इसलिए मैंने ई एस वाली चीज लगाई है। ये सिंगुलर वाला कॉन्सेप्ट मैं अभी आप लोगों को करवा देता हूं। देखो जरा, नाउन में, ठीक है, एक मिनट एक मिनट, नाउन पे जाने से पहले मैं आप लोगों को हिंदी से चीज करवाता हूं, बड़े एकदम बढ़िया तरीके से। देखिए, वह जाता है, वह जाते हैं। अब मैं आपसे पूछूं कि इनमें से, इन दोनों वाक्य में से सही वाक्य कौन सा है, तो आप ये कहोगे कि सर सही तो ये है, गलत है ये वाला, क्योंकि वह जाता है ऐसा ही होता है कि अगर कर्ता अगर कर्ता एक वचन है तो क्रिया क्या लगेगी, एक वचन ही तो लगेगी। लेकिन इस सेंटेंस को अगर मुझे ठीक करने को कहूं तो सर एक काम करिए ना, वह काट दीजिए, वे कर दीजिए। तो क्या समझे इसमें से? मैं ये समझाना चाह रहा हूं कि हिंदी में जैसे एक वचन होता है और उसके साथ क्रिया भी एक वचन लगाई जाती है, अगर कर्ता एक बहुवचन होता है तो क्रिया भी बहुवचन लगाई जाती है। अगर हिंदी में ऐसा होता है तो भाई साहब इंग्लिश में भी तो ऐसा ही होता होगा, इंग्लिश में भी तो सिंगुलर प्लूरल चलती होंगी। तो आइए जरा उसी चीज से मिला रहा हूं मैं आप लोगों को। आओ, नाउन, नाउन में सिंगुलर सिंगुलर और प्लूरल होती है, नाउन में सिंगुलर प्लूरल होती है। जैसे अगर मुझे कार सिंगुलर है, इसको मुझे प्लूरल करना होगा तो मैं क्या करूंगा, इसके साथ एस या ई एस लगा दूंगा, तो यानी आएगा कार्स, अरे आर भूल गया, कार्स। तो ये हो गया नाउन का। नाउन का हम कैसे करते हैं, नाउन को अगर हमें प्लूरल बनाना हो, बॉय बॉयज गर्ल गर्ल्स, तो कार कार्स, एस या ई एस लगा देते हैं। सेम वर्ब में भी सिंगुलर प्लूरल चलता है। जैसे अरे हिंदी में क्रिया का एक वचन बहुवचन चल रहा है, वर्ब में भी तो वही चलेगा ना, वर्ब में भी, इंग्लिश में भी वर्ब में वैसे चलेगा। इसमें भी सिंगुलर और प्लूरल होता है, सिंगुलर और प्लूरल होता है, लेकिन इसमें ना उल्टा होता है। उल्टा इन the sense कि अगर मैं एक वर्ब ले रहा हूं, गो मैंने वर्ब ली, गो मैंने एक वर्ब ली, तो गो जो है वो प्लूरल होती है, और इसके साथ अगर एस या ई एस ऐड कर दो, इसके साथ एस या ई एस ऐड कर दो, गोज बनता है, तो वो सिंगुलर बनती है, समझे?
अरे नाउन को अगर तुम्हें प्लूरल बनाना है तो उसके साथ S E I S add करो। अगर वर्ब को तुम्हें प्लूरल बनाना है या मतलब सिंगुलर बनाना है तो उसके साथ S E I S add करो। ये है, जब वो पैदा होती है ना तो समझो वो जब पैदा होती है वो प्लूरल पैदा होती है, उसको हमें सिंगुलर बनाना पड़ता है। क्लियर हुआ यहाँ? तो ये चीज होगी। तो आओ जरा, अब यहां पर ये do does हो गया, ये do does में ये डज क्या है, सिंगुलर है, तो इसलिए मोहन के अकॉर्डिंग डज लगाया मैंने, डू नहीं लगाया। एक तो ये चीज। दूसरी चीज, इसको हेल्पिंग वर्ब कहेंगे। सर हेल्पिंग वर्ब कह सकते हैं? अरे कर सकते हैं। डू जो है वो दो काम करती है, ये हेल्पिंग वर्ब भी करती है, ये मेन वर्ब भी बनती है। सर ये अगर हेल्पिंग वर्ब बनती है, मेन वर्ब बनती है, ये तो सेम बी की फॉर्म वाला काम कर रहा है। सर अभी आपने बोला ना बी की फॉर्म, ये रही बी की फॉर्म। सर आपने बोला बी की फॉर्म भी हेल्पिंग वर्ब भी बनती है, देखो हेल्पिंग वर्ब भी बनती है और ये मेन वर्ब भी बनती है। तो सर क्या ये डू की फॉर्म, ये डू की फॉर्म और ये बी की फॉर्म क्या सेम है क्या? सेम इन the sense कि सर ये जब मेन वर्ब बनती है तो इसको लिंकिंग वर्ब कहते हैं, तो क्या सर do की फॉर्म जब मेन वर्ब बनेगी तो क्या हम इसे लिंकिंग वर्ब कहेंगे? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं कहेंगे। देखिए बी की फॉर्म के पास ही वो पावर है कि जब ये मेन वर्ब बनेगी तो वो लिंकिंग वर्ब बन सकती है। डू के पास वो पावर नहीं है। डू जो है वो मेन वर्ब बनेगी लेकिन ये लिंकिंग वर्ब नहीं कहेंगे इसको, हेल्पिंग वर्ब भी बन सकती है ये। समझ में आया? तो इस चीज में कंफ्यूज नहीं होना है। बी की फॉर्म जब मेन वर्ब बनती है तो उसे लिंकिंग वर्ब कहेंगे, लेकिन डू की फॉर्म जब मेन वर्ब बने तो उसे लिंकिंग वर्ब नहीं कहेंगे। आई बात समझ में? तो ये डू जो है वो हेल्पिंग वर्ब कर रही है, नेगेटिव करना होता है ना हमें सेंटेंस को, नेगेटिव करना होता है तो इसलिए हम इसको do does की हेल्प से करते हैं सेंटेंस को नेगेटिव। क्लियर? अब यहाँ पर एक और चीज कॉमन वाली ध्यान रखने वाली हो रहा है आपके सामने, वो ये, सॉरी एक मिनट, हाँ आपको ध्यान रखने वाली क्या है कि जो डू के साथ प्ले, ऊपर वाले में जब आपने प्ले देखा उसके साथ क्या लगा हुआ था, उसके साथ एस लगा हुआ था, लेकिन जब यहां पर आए तो क्या यहां पर एस लगा हुआ है? नहीं लगा हुआ। क्यों नहीं लगा हुआ? क्योंकि यहां पर डू के साथ ही एस ही एस लग गया। तो एक बार वर्ब को सिंगुलर बनाएंगे, ऐसा नहीं है कि यहां पर ये सिंगुलर थी, यहां ऐसा नहीं है कि एक बार और फिर से एस या एस लगाते चलेंगे, ऐसा नहीं करेंगे हम। इस चीज को क्लियर क्लियर हुआ ये चीज कि एक ही बार S E S add करेंगे, हर बार थोड़ा है कि S E S add करते ही चलेंगे वहां पर। ओके, ये हो गया हमारे सामने। ये असर्टिव समझ में आया। असर्टिव कितना टाइप के होते हैं? दो टाइप के होते हैं, अफर्मेटिव और नेगेटिव। आओ जरा अगले सेंटेंस में, इंटेरोगेटिव। इंटेरोगेटिव का मतलब होता है क्वेश्चन पूछने वाले। यहाँ क्वेश्चन लगाना भूल गया मैं। क्वेश्चन पूछने वाले को कहते हैं। तो ये are you studying English, क्या तुम इंग्लिश पढ़ रहे हो? तो ये हो गया अपने सामने। आर क्या होगी? हेल्पिंग वर्ब होगी। स्टडिंग क्या होगी? मेन वर्ब होगी। इंग्लिश क्या होगी? ऑब्जेक्ट हो गया। और यू क्या हो गया? सब्जेक्ट हो गया। यू क्या हो गया? सब्जेक्ट हो गया। यहाँ पे समझ में आया यहाँ पे। तो यहाँ पर क्या देखा, इस वर्ड में, इस सेंटेंस में आपको सब्जेक्ट मिला, ये मिला। ऊपर वाले में सब्जेक्ट मिला, अरे बेशक मिला, ये मिला, ये मिला हुआ। ओके, आगे आओ जरा।
Imperative sentence most important part है सेंटेंसेस का, ये यही चीज मुझे करानी थी आप लोगों को। जरा देखो, इंपेरेटिव का मतलब होता है ये तीन काम करवाता है आपसे, ये तीन काम करने के काम आते हैं। इसमें सेंटेंस वर्ब की बेस फॉर्म से स्टार्ट होते हैं, ध्यान रखना है। आपके सामने मैंने डेफिनेशन ऊपर ही लिखी है। ये तीन काम करता है, तीन काम जैसे ऑर्डर का, ऑर्डर में कमांड आ जाता है, एडवाइस किसी को एडवाइस देना, रिक्वेस्ट किसी के सामने प्रार्थना करना, तो ये होते हैं, ठीक है। तो ये तीन काम करता है। क्या काम करता है? Order, advice, request. और इसमें सेंटेंस जो है वो किससे शुरू होता है? वो वर्ब की बेस फॉर्म से शुरू होता है भैया। सर ये वर्ब की बेस फॉर्म क्या होती है? अरे वर्ब की बेस फॉर्म मैंने बता रखी है, फिर से बता देता हूँ कि ये मैं यार यहाँ पर फिर से बताने वाली बात आती है कि तो ये जो वीडियो ना यार लेंथ ही बहुत हो जाएगी। अभी जैसे मैंने बहुत कॉन्सेप्ट जो है फिर से बताए हैं, तो बे, बेस फॉर्म वाला मैं बता चुका हूँ, तो जाकर पुरानी वाली वीडियो देखो यार, वैसे भी उसके ऊपर व्यूज नहीं है, व्यूज बढ़ाओ यार जाकर, इतनी मेहनत हो रही है, बढ़िया बढ़िया कंटेंट प्रोवाइड कर रहा हूँ, मुझे पता है ना बढ़िया कंटेंट है, क्योंकि बच्चों को ऑफलाइन पढ़ाता हूँ तो बच्चे कहते हैं, तो वहाँ पर मुझे फीडबैक मिलता है, यहाँ पर नहीं मिल रहा बट वहाँ मिलता है, मुझे पता है कंटेंट अच्छा है, बहुत मेहनत की हुई है इसके ऊपर, तो जाकर वीडियो देखो, कुछ एक व्यूज बढ़ाओ वहाँ पे, आओ जरा समझो इस चीज़ को, इंपेरेटिव क्या होते हैं। इंपेरेटिव तीन काम करते हैं, ऑर्डर, एडवाइस और रिक्वेस्ट। अब जरा समझो, क्लोज the door, इसमें वर्ब क्या है? इसमें वर्ब है क्लोज, क्लोज what door कर दो, ये हो गया ऑब्जेक्ट, the article होता है। यहां पर देखो वर्क हार्ड, वर्क हार्ड में वर्ब क्या है? वर्क है। हार्ड क्या है? हार्ड इस वर्ब को क्वालिफाई करने वाला एडवर्ब है, क्योंकि एक वर्ड जो है वो वर्ब को क्वालिफाई कर दे वो एडवर्ब कहलाता है। प्लीज हेल्प मी, हेल्प है यहाँ पे वर्ब, हेल्प है यहाँ पर, अरे यार एक मिनट एक मिनट, ये थोड़ा सा गड़बड़ हो गया। हम्म हेल्प है यहाँ पे वर्ब, ये मी क्या है? इस वर्ब का ऑब्जेक्ट। ये प्लीज क्या है? ये है इंटरजेक्शन, इंटरजेक्शन, क्लियर। अब जरा इन सेंटेंसेस को जरा देखो। सर अभी आपने थोड़ी देर पहले बोली थी एक बात कि सब्जेक्ट आएगा और वर्ब आएगा, सब्जेक्ट आएगा और वर्ब आएगा, ये बात आप लोग कब से आप कब से बताते आ रहे हो। सर यहां पर आपने वर्ब लिखा, यहां पर आपने वर्ब लिखा, यहां पर आपने वर्ब लिखा, लेकिन कहीं पर भी इसका सब्जेक्ट नहीं लिखा, ऐसा क्यों? और ये सेंटेंस सही भी है। सर यहां पर सब्जेक्ट कहाँ है? यहां पर सब्जेक्ट है, मैं कह रहा हूं कि यहां सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट आएगा यहां पर, लेकिन वो सब्जेक्ट जो है वो हिडन है और सेंटेंस सही है, उसको नहीं बोलेंगे तब भी सही है। अब जरा समझो यहां पर सब्जेक्ट कौन है, यहां पर एक्चुअल में सब्जेक्ट कौन है। इस सेंटेंस को सुनो जरा, क्लोज the door. अब मैं अपने आप को यहां बनाता हूं, ये मैं खड़ा हूं, ठीक है, ये मेरे सामने डेस्क रखा है, पोडियम सा, अच्छा थोड़ा सा ऐसे कर लेते हैं ऐसे, ठीक है, पोडियम सा रखा हुआ है। यहाँ पर जो है छोटे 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 क्या वो बच्चे बैठे हुए हैं पढ़ने वाले, क्लियर। यहाँ पे ये बैठे हुए बच्चे, एक दो एक दो और बना देते हैं यहाँ पे, थोड़ा सा माहौल बन जाएगा, हमारे पास भीड़ हो जाएगी। ओके, यहाँ माइक बना देते हैं, माइक तो ऐसे नहीं हो, कैसे बना लो, ठीक है, ये माइक बना दिया मैंने। ओके, तो बच्चे बैठे हुए हैं। अब बच्चों को सुन सुनो जरा मैं क्या कहा। अब <clears throat> मैंने एक बच्चे को कहा, मैंने इसको कहा क्लोज the door, मैंने इस बच्चे को कहा क्लोज the door. अब अगर एक बात जरा सोचो, यहां पर अगर कोई बच्चा ही ना होता तो मैं क्या सेंटेंस बोल देता क्लोज the door? सोचो जरा, अगर मेरे सामने कोई बच्चा ही ना बैठा होता, ये समझो ये बच्चे ही नहीं बैठे, तो मैं बोल देता क्लोज the door. कहोगे सर बावले हो गए हो, ऐसा कोई हो सकता है आप अकेले ही क्लोज the door बोल रहे हो, समझ रहे हो? अरे ऑर्डर है, ऑर्डर तो मैं किसी को सामने वाले को ही दूंगा ना, मेरे सामने कोई बैठा होगा, क्लियर, मैं इसी को तो ऑर्डर दूंगा। अब ये जो है वो इस काम को सुनेगा क्लोज the door, और करेगा कौन? जो इस काम को सुनेगा, समझ रहे हो? जो इस काम को सुनेगा वो इस काम को करेगा भी, और इस काम को सुनने वाले को, देखिए तीन पर्सन होते हैं, पर्सन के ऊपर आता हूं, first person speaker, second person listener, second third person होता है टॉक अबाउट, जिनके बारे में बात हो रही हो। ये करेंगे जब हम uh, उसमें जाएंगे ना प्रोनाउन में, वहां पर आएगा, फिर से चीज रिपीट होगी। अब सुनो जरा, तीन पर्सन होते हैं अपने पास, पहला पर्सन होता है स्पीकर, दूसरा होता है लिसनर, थर्ड होता है अपने पास टॉक अबाउट, जिसके बारे में बात हो रही हो। जरा आओ, लिसनर और स्पीकर, स्पीकर कौन? क्लोज the door, मैं बोल रहा हूं, आईवी, आईवी होते है स्पीकर। भैया इस काम को कह कौन रहा है? मैं कह रहा हूं, मैं हो गया स्पीकर यहां पर, क्लोज the door. अब इस काम को करेगा कौन? अरे इस काम को करेगा वो जो इस काम को सुनेगा। सुनने वाला कौन होता है? लिसनर। और लिसनर के लिए हम क्या लगाते हैं? You. Listener के लिए लगाते हैं यू। तो यहां पर इसका सब्जेक्ट कौन है? वो यू है, यहां हिडन है सब्जेक्ट, क्लियर। अभी तभी तो यहां पर ही she it, अभी दिमाग में एक चीज आएगी आपके, यहां पर जो है इस क्लोज वर्ब का subject sir he she, he she it या आई या वी, ये सब क्यों नहीं हो सकते, या दिल्ली, ये सब इसका सर सब सब्जेक्ट क्यों नहीं हो सकते? मैं इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि भैया ये जो काम है क्लोज the door करने का काम जो है वो वो करेगा जो इस काम को सुनेगा, और सुनने वाले कौन होते हैं, यानी लिसनर कौन होते हैं, वो होता है यू। और ये जो होते हैं ना, ये फर्स्ट पर्सन और थर्ड पर्सन होते हैं, ये स्पीकर या फिर टॉक अबाउट जिनके बारे में बात हो रही होती है। इसलिए यहाँ पर कभी भी और अब सब्जेक्ट नहीं बनेगा, यहाँ पर हमेशा सब्जेक्ट कौन होगा, या इंपेरेटिव में हमेशा सब्जेक्ट कौन होगा, वहां यू होगा। इंपेरेटिव में हमेशा सब्जेक्ट कौन होगा, क्योंकि यहाँ पर तो आप एडवाइस दोगे, यहाँ पर आप ऑर्डर दोगे, या फिर आप यहाँ पे रिक्वेस्ट करोगे। वो किससे करोगे? जो आपके सामने खड़ा होगा, वो आपकी बात सुन रहा होगा, वो लिसनर होगा। और लिसनर कौन होता है? वहां पर होता है लिसनर you, clear. तो यहां पर यू जो है वो इसका सब्जेक्ट बनेगा।
तो इन तीनों सेंटेंसेस में you work hard, अरे भैया कौन सुनेगा, किसको कहोगे? जो आपके सामने होगा, you work hard उसको बोलोगे। तो यहां पर ये किसको कहोगे? प्लीज हेल्प मी, जो आपके सामने होगा, you please help me, ये हो गया आपके सामने सब्जेक्ट, ये हो गया आपके सामने सब्जेक्ट। यहां पर और कोई क्यों सब्जेक्ट नहीं बन सकता, यहां पर ही क्यों नहीं बन सकता, यहां पर शी क्यों नहीं बन सकता? अरे ये इसलिए नहीं बन सकते, या फिर दे क्यों नहीं बन सकता, ये इसलिए नहीं बन सकते क्योंकि ये इस काम को सुनेंगे नहीं, ये इनके बारे में तो बात की जाती है। टॉक अबाउट, टॉक अबाउट का मतलब होता है थर्ड पर्सन होते हैं ये, जिनके बारे में बात होती है, बात होने वाली चीज तो यहाँ पर हो ही नहीं। मैं कह रहा हूँ वर्क हार्ड, इस काम को सुनने वाला इस काम को करेगा, सुनने वाला कौन होता है? यू, यानी क्योंकि वो लिसनर होता है, सेकंड पर्सन, सेकंड पर्सन को कहते हैं हम लिसनर। क्लियर यहाँ पे? तो ये जो थी इंपेरेटिव सेंटेंस, बहुत बढ़िया कॉन्सेप्ट है इंपेरेटिव वाला, बहुत काम आने वाली चीज है ये। तो इंपेरेटिव सेंटेंस क्या होते हैं? ये तीन काम करते हैं। क्या काम करते हैं? ऑर्डर बताने वाले, एडवाइस बताने वाले, रिक्वेस्ट बताने वाले। क्लियर? और इसमें सेंटेंस जो है वो वर्ब की बेस फॉर्म से स्टार्ट होता है। ये जरा देखो, हेल्प वर्ब की बेस फॉर्म, वर्क वर्ब की बेस फॉर्म, क्लोज वर्ब की बेस फॉर्म। ये वर्ब की बेस फॉर्म से क्यों स्टार्ट होता है, इसका जवाब यहां पर मिल जाएगा। अरे देखो यू, अरे यहाँ क्या, अरे देखो you are होता है या you is होता है। जरा पहले तो मुझे ये बताओ जरा। अरे सर you is तो हमने कभी सुना ही नहीं, तो क्या होता है? You are होता है। समझ में आया? अब एक और चीज बताओ, you have होता है या फिर you has होता है? You have होता है या you has होता है? सर you has तो होता ही नहीं, you have होता है। सर ये क्या हो रहा है? सर you तो एक बंदा भी तो होता है जिसके सामने हम बोल रहे हैं। अरे मैं ये कह रहा हूँ ये एक के भी एक के लिए भी लगाया जाता है और ये एक से ज़्यादा के लिए भी लगाया जाता है, यानी दो के लिए, तीन के लिए, कितने मर्जियों के लिए लगा लो। मेरे सामने अगर एक बच्चा बैठा है तो उसके लिए भी यू, और ये पांच बैठे हैं तो इनके लिए सबके लिए यू लगता है। समझ में आया? तो यू को हमेशा प्लूरल ही काउंट किया जाता है एक तरीके से। यू के साथ हमेशा वर्ब जो होती है वो प्लूरल आती है। और जैसा मैंने बताया, कहाँ गया भैया वो सेंटेंस, ये रहा। वर्ब जो होती है जब पैदा होती है वो कैसी पैदा होती है? वो प्लूरल पैदा होती है। तो you go होता है, you go होता है क्योंकि यू जो है वो प्लूरल ही माना जाता है, वो सिंगुलर, वो एक एक इंसान के लिए भी आता है, वो बहुत इंसानों के लिए भी आता है, इसलिए इसको सिंगुलर प्लूरल में ही कंसिडर किया जाता है। और इसके साथ वर्ब जो होती है प्लूरल लगाई जाती है। और वर्ब प्लूरल लगाने का मतलब है जो वर्ब प्लूरल होती है वो वही होती है वर्ब की बेस फॉर्म, वही होती है वर्ब की बेस फॉर्म। इसलिए यहाँ पर वर्ब की बेस फॉर्म, वर्ब की बेस फॉर्म के साथ ही स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ पर देखो हेल्प, वर्ब की बेस फॉर्म, इसीलिए यू आया, you help, you helps नहीं होगा। इतनी चीज आई समझ में? तो ये हो गया हमारे सामने इंपेरेटिव सेंटेंस। आओ जरा, थोड़ा कॉन्सेप्ट बड़ा हो रहा है मुझे पता है, आ, मुझे लगता है कि इतना काफ़ी है। ये जो है ऑप्टेटिव सेंटेंस मैं बाद में करवा दूंगा, ऑप्टेटिव के बारे में भी हम करेंगे, इंपेरेटिव हो गया।
क्योंकि लेंथ ज़्यादा हो जाएगी, वीडियो को देखेंगे नहीं लोग तो मेरा ही नुकसान हो जाता है उसमें, बोरिंग बोरियत लगती है बच्चों को, लगते हैं कि सर इतना लेंथ ही मत कराओ। तो इस आज के लिए इतना ही रखते हैं। ये ऑप्टेटिव है, एक्सक्लेमेटरी है, और इसके बाद मैंने आप लोगों को ट्रांजिटिव इंट्रांजिटिव चीज़ें करवानी है, इसको भी कराएंगे, और कुछ ये और चीज़ें ये भी करवाने वाला हूँ मैं। तो बस आज के लिए इतना ही रख लेते हैं। तो अगर ये वीडियो पसंद आई है तो भाई साहब क्या करना है, सपोर्ट करो, सपोर्ट करो। सपोर्ट का मतलब क्या होता है, लाइक करो वीडियो को, लाइक करो, चैनल को क्या करो, सब्सक्राइब करो, तभी काम बढ़ेगा यार, तभी काम बनेगा, तभी मुझे मोटिवेशन मिलेगी चीज़ों को करने की। समझ में आ रही है? वैसे मोटिवेशन तो है, करता हूँ, लेकिन होता है ना यार और ज़्यादा एनर्जी आ जाएगी। और इस वीडियो से रिलेटेड आप लोगों को अगर पीडीएफ चाहिए तो क्या करना होगा, क्या करना होगा भैया, करना ये होगा कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों को क्या मिलेगा, एक लिंक मिलेगा। लिंक किसका मिलेगा, लिंक टेलीग्राम का मिलेगा, लिंक आप लोगों को फेसबुक का मिलेगा। तो जाकर ज्वाइन करिए इन दोनों ग्रुप्स को। पेज भी है, Facebook Page भी है, Facebook Group भी है, दोनों को जाके ज्वाइन करिए फटाफट। आप लोगों को वहां पर इसकी पीडीएफ मिल जाएगी और भी अदर आपके एग्जाम से रिलेटेड कंटेंट वहां पे प्रोवाइड करवाया जा रहा है। तो बस आज के लिए इतना ही रखते हैं इस वीडियो में। Thanks for watching this video.